हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि टेंथ दिसंबर को निफ्टी ने कैसा मूव दिखाया और उसके बेसिस पे यहाँ पे हम फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि 13 दिसंबर को ये कैसा मूव दिखा सकता है और उसके बेसिस पे 13 दिसंबर यानी मंडे को आपको इंट्राडे ट्रेड कौन सा लेना वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा Telegram channel equity to commodity join नहीं किया है, हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मार्केट से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज और अपडेट मिलेगा, वो भी लाइव मार्केट में, और निफ्टी और बैंक निफ्टी का कॉल्स आपको मार्केट ओपन होने से पहले ही मिल जाएगा। अगर हम आज के कॉल्स की बात कर लें टेंथ दिसंबर की, तो यहाँ पे हमने बोला था एग्रेसिव ट्रेडर्स निफ्टी में बाई कर सकते हैं 17,350 का स्टॉप लॉस रख के, और हमारा पहला टारगेट था वहाँ पे ऑलमोस्ट ये हिट होता हुआ दिखा, स्टॉप लॉस से काफ़ी दूर था, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट ही मिला होगा। साथ ही साथ जो सेफ बाइंग करना चाहते हैं रेंज के बेसिस पे, तो वहाँ पे था 17,350 से लेके 425 के बीच में बाइंग करना था, ये रेंज के बीच में भी आया था, और यहाँ पे आपका 17,475 और 500 ये दो टारगेट यहाँ पे हिट होता हुआ दिखा है। और एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए सेल करने के लिए बोला था 17,625 का स्टॉप लॉस रख के, यहाँ पे भी 17,450 ये और 17,400 का भी लेवल ऑलमोस्ट हिट होता हुआ दिखा है। तो आज दोनों तरफ का ट्रेड बना है, जो सेल किए होंगे उनको भी प्रॉफिट मिला होगा और जो बाई किए होंगे उनको भी यहाँ पे प्रॉफिट मिला होगा। तो इस तरह के एक्यूरेट कॉल्स के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हम मार्केट ओवरव्यू के ऊपर बात कर लेते हैं। मार्केट सेंटिमेंट को अभी भी हमने निगेटिव रखा है। अगर ये 17,600 के ऊपर निकलेगा तब हम इसको निगेटिव से न्यूट्रल करेंगे, और 17,800 के ऊपर निकलेगा तो हम इसको पॉजिटिव करेंगे। 600 इसलिए ले रहे हैं क्योंकि वापस से 17,500 से लेकर 600 के बीच में ये अच्छा खासा कंजेशन जोन बना लिया है। ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट नेगेटिव है, इसके ऊपर हम आगे डिटेल से बात करेंगे। एफ I sentiment भी निगेटिव है, की तरफ से बिकवाली फिर से इंक्रीज होता हुआ दिखा है। डी I sentiment positive है, तो चार में से तीन निगेटिव है, सिर्फ एक पॉजिटिव है। पीसीआर लेवल की बात करें तो निफ्टी का पीसीआर लेवल 1.50 करीब पहुंच चुका है। ये थोड़ा सा अलार्मिंग सिचुएशन दे रहा है कि निफ्टी यहाँ से ज़्यादा अपसाइड मूव जाता हुआ नहीं दिख रहा है। यहाँ पे हमें सेलिंग देखने को मिल सकता है, स्पेशली एफ I के तरफ से। ये चीज़ आपको ध्यान देना होगा। एफ I का डेटा आपको देखना पड़ेगा जो इवनिंग में हम अपलोड करते हैं। अगर एफ I की तरफ से खरीदारी किया गया होगा या नहीं तो बिकवाली बहुत कम होगा, तभी निफ्टी आपको आगे बढ़ता हुआ दिख सकता है 17,600 करीब। अगर वैसा नहीं होगा तो निफ्टी आपका रेंज बाउंड रहेगा या फिर वापस से नीचे जाता हुआ दिखेगा। वहीं विक्स की बात कर ले तो विक्स आज भी आपका 3.25% का डाउनफॉल मूव दिखा के 16.06 पे रह गया। ये भी राहत वाली बात है। तो यहाँ पे अब हम टेक्निकल चार्ट पे आते हैं और निफ्टी के डेली चार्ट को सबसे पहले हम देखना चाहेंगे। निफ्टी के डेली चार्ट को क्यों देख रहे हैं, इसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स हैं। सबसे पहला, यहाँ पे देख सकते हैं प्रीवियस कैंडल का हाई आपका ये रहा और प्रीवियस कैंडल का लो ये रहा, यानी आज जो कैंडल फॉर्म किया वो प्रीवियस कैंडल के हाई और लो के बीच में हुआ है। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं इनसाइड बार कैंडल और इस पूरे को हम बोलते हैं इनसाइड बार पैटर्न। तो इस पैटर्न की खासियत क्या है, यहाँ पे जो हाईएस्ट पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हाईएस्ट पॉइंट ब्रेक हुआ तो यहाँ पे हम अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देख सकते हैं और लोएस्ट पॉइंट ब्रेक हुआ तो नीचे की तरफ ब्रेकआउट देख सकते हैं। हाईएस्ट पॉइंट है क्या, हाईएस्ट पॉइंट है आपका 17,550 का लेवल, ये राउंड फिगर मैं ले रहा हूँ, और नीचे में आपका 17,380 का लेवल। तो अगर 17,380 का लेवल ब्रेक हुआ तो यहाँ पे हम 17,300 तक का लेवल देख सकते हैं निफ्टी में, और 550 का लेवल ब्रेक हुआ ऊपर में तो यहाँ पे हम 17,600 तक का भी लेवल देख सकते हैं। ये दोनों लेवल आपको नोट कर लेना, अप साइड में 17,550 का लेवल और डाउन साइड में 17,380 का लेवल। दूसरा एक और चीज़ आपको ध्यान देना है, ये जो लाइन है ये आपका 20 डे एस एम ए है, यानी सिंपल मूविंग एवरेज है, और पिछले दो दिन से निफ्टी इस लाइन को रिस्पेक्ट कर रहा है और इसके ऊपर क्लोजिंग दे रहा है। लाइन को टच करके नीचे भी जा रहा है लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर ही दिया है। ये एक अच्छी वाली बात है और ये दिखा रहा है कि निफ्टी यहाँ पे अपना सपोर्ट बनाता हुआ दिख रहा है। कुछ भी यहाँ पे अगर इसको पॉजिटिव ट्रिगर मिलेगा तो ये डायरेक्ट आपका 17,600 के लेवल पे जाता हुआ दिखेगा। बाकी डेली चार्ट में और कुछ नहीं है, यही दो चीज़ है जिस पे आपको नज़र बना के रखना है। अब हम इसके 5 मिनट्स के चार्ट पे आना चाहेंगे। चार्ट को थोड़ा सा हम एडजस्ट करना चाहेंगे। चार्ट को अगर आप एडजस्ट करें तो एक चीज़ यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि फर्स्ट हाफ के अगर आप मूव को देखें तो यहाँ पे हमें इस तरह का पैटर्न देखने को मिलेगा, मतलब ये डाउन ट्रेंड को इंडिकेट करता है जो पैटर्न मैंने आपको बताया था वो। सेकेंड हाफ के पैटर्न को अगर आप ड्रॉ करें तो यहाँ पे हमें इस तरह का अप ट्रेंड मूव देखने को मिलेगा। पहले हमें सिंगल डे डाउन ट्रेंड देखने को मिलता था या फिर अप ट्रेंड, लेकिन अब क्या है, अब हमें सिंगल डे डाउन ट्रेंड और अप ट्रेंड दोनों यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में आपको करना क्या है, ऐसे में मैंने आपको कल भी बताया था कि आपको इस टाइम पे काफ़ी स्ट्रिक्टली लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करना है। अगर आप लेवल बेस्ड ट्रेडिंग नहीं करेंगे तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। और ये लेवल कौन सा है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे अपडेट मिलता है। यहाँ पे मैं छोटा सा अपडेट देता हूँ, बाकी डिटेल से आप कल मॉर्निंग में हमारे टेलीग्राम चैनल पर देख सकते हैं। तो जो बाइंग रेंज है वो है आपका 17,350 से लेके 17,425। 425 के नीचे आता है तो निफ्टी में आप बाइंग स्टार्ट कर सकते हैं और ये बाइंग आप 17,350 के करीब कर सकते हैं। यानी थोड़ा सा बाइंग यहाँ पे कर लेना, थोड़ा सा बाइंग सत्रह चार सौ पे, थोड़ा सा सत्रह तीन सौ पचहत्तर, थोड़ा सा सत्रह तीन सौ पचास, इस तरह से आपको टुकड़ों में बाइंग करना है। और यहाँ पे आप टारगेट प्राइस रख सकते हैं 17,475 17,500 और 17,550 इन सारे जगहों पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, जैसा कि अभी यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो ये सारे लेवल नोट कर लेना, नहीं तो कल मॉर्निंग में अपडेट आपको हमारे TELEGRAM चैनल पे मिल ही जाएगा। साथ ही साथ मैंने आपको लास्ट वीडियो में एक और चीज़ बताया था कि 20 डे मूविंग एवरेज को आप देख सकते हैं 5 मिनट्स के चार्ट में भी। अगर निफ्टी इसके नीचे निकलता है तो इन सारे जगहों पे आप बाइंग कर सकते हैं, इसके करीब या फिर इससे ऊपर जाता है तो यहाँ पे आप सेलिंग कर सकते हैं, यानी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। तो ये भी चीज़ आप कर सकते हैं जब तक निफ्टी आपका 17,550 से लेके 17,350 इन 200 पॉइंट्स के बीच में जब तक मूव करता है तब तक आप ये काम भी कर सकते हैं। 20 डे मूविंग एवरेज को देख के भी इसके बेसिस पे बाय और सेल कर सकते हैं। तो इन सारे जगहों पे कॉल और पुट ऑप्शंस बाय कर सकते हैं। ऑप्शंस में ट्रेड क्या लेना, चलिए उसके ऊपर बात कर लेते हैं। अगर आपका एग्जिस्टिंग लॉन्ग पोजीशंस है तो यहाँ पे आप 17,350 के स्टॉप लॉस साथ उसको होल्ड कीजिए, और एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजीशंस है तो उसको 17,625 या फिर 17,575 ये दो स्टॉप लॉस रख के आप होल्ड कर सकते हैं। ट्रेडिंग कॉल कौन सा लेना 13 DECEMBER को, चलिए उसके ऊपर बात करते हैं। तो अगर निफ्टी 17,500 के ऊपर निकलता है और सस्टेन करता है, या नहीं तो ये आपको 17,400 करीब मिलता है, तो आप 17,600 कॉल ऑप्शंस में करंट मार्केट प्राइस भी बाई कर सकते हैं, या नहीं तो अगर ये रेंज मिल जाता है 50 से 80 के बीच में तो काफ़ी परफेक्ट रेंज है, यहाँ पे आप बाइंग कर सकते हैं। 20 का स्टॉप लॉस रख के फर्स्ट टारगेट प्राइस 100 होगा, सेकंड टारगेट प्राइस 125, थर्ड टारगेट प्राइस 150 और नेक्स्ट टारगेट प्राइस होगा 200 का। वहीं अगर निफ्टी 17,500 के नीचे आता है तो यहाँ पे आप 17,400 के पुट ऑप्शन पे बाइंग कर सकते हैं। 60 टू 80 के बीच में स्टॉप लॉस 30 का रख सकते हैं। टारगेट प्राइस यहाँ पे भी सेम होगा, पहला 100, दूसरा 125, तीसरा 150, चौथा 200। तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के OPTION CHAIN को देखना चाहेंगे तो यहाँ पे सबसे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट हमें 18,000 के लेवल पे देखने को मिल रहा है, मतलब ये एक्सपायरी में निफ्टी 18,000 के ऊपर जाने वाला नहीं है, इतना आपको समझ लेना है। दूसरा यहाँ पे नेक और ब्रेक लेवल है आपका 17,500। कॉल की तरफ 34 लाख ओपन इंटरेस्ट है, पुट की तरफ 30 लाख के करीब ओपन इंटरेस्ट है, लगभग दोनों तरफ बराबर ही ओपन इंटरेस्ट है। तो अगर 17,500 के ऊपर निफ्टी टिकता है तो यहाँ पे हमें अच्छा खासा पॉजिटिव कॉन्फिडेंस मिलेगा, और इसके नीचे आता है थोड़ा सा सतर्क हो जाना और 17,400 करीब मिलता है तो यहाँ पे आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस रख के। तो जब तक यहाँ पे निफ्टी 17,600 के रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर नहीं निकलता है तब तक हमें कोई भी मेजर अपसाइड मूव देखने को नहीं मिलेगा। तब तक यहाँ पे रेंज बाउंड मूव हम देख सकते हैं 17,350 से लेके 17,550, यानी यही 200 पॉइंट्स के बीच में आपको निफ्टी मूव करता हुआ दिख सकता है जब तक ये कोई ब्रेकआउट ना दे दे। बाकी OPTION CHAIN में और कुछ बताने लायक है नहीं। ग्लोबल मार्केट की बात करें तो यूएस मार्केट का सेंटिमेंट नेगेटिव साइड की तरफ ही है।
तो आज देखना होगा कि यूएस मार्केट कैसा रिस्पॉन्ड करता है। बाकी यूरोपियन मार्केट आपको कम्प्लीटली रेड कलर में ही दिखेगा। अगर हम और नीचे आते हैं और एशियन मार्केट को देख लें, यहाँ पे भी आपको कम्प्लीटली रेड कलर ही दिखेगा। इसलिए यहाँ पे हमने ग्लोबल मार्केट सेंटिमेंट को निगेटिव साइड की तरफ रखा है। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा nifty option chain analysis वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिए और वीडियो बनाने में मेहनत लगता है तो हमें इनकरेज करने के लिए वीडियो जरूर लाइक कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। So that's all friends, thanks for watching.